पद्मभूषण डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी पर्यावरण की बेहतरी के लिए किए गए अपने कार्यों और प्रयासों के लिए देश विदेश में जाने जाते हैं। वह हरित कार्यकर्ता होने के साथ ही हिमालयन पर्यावरण अध्ययन और संरक्षण संगठन के संस्थापक भी हैं, जो कि पर्यावरणीय असंतुलन को जनता के बीच पहुँचाने के लिए मुंबई से साइकिल यात्रा पर निकले हैं, जो कि इंदौर पहुँचे हैं। इसी पर देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट। ग्यारह सदस्यीय दल के साथ मुंबई से उत्तराखंड की प्रगति से प्रकृति पथ साइकिल यात्रा पर निकले ख्यात पर्यावरणविद पद्मभूषण डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी शुक्रवार को इंदौर पहुँचे। चर्चा के दौरान डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी ने बताया कि देश भर में पर्यावरण में असंतुलन के चलते केरल में बाढ़ आ रही है, असमय बारिश हो रही है और बारिश वाले इलाकों में सूखा पड़ने लगा है। उन्होंने बताया कि इसी को लेकर वे साइकिल यात्रा पर निकले हैं।
पास ही देश में कितनी तरह की बाढ़, चेन्नई जहाँ पानी के तराई तराई मच रही है वहाँ बाढ़ आ जाती है, केरल में बाढ़ आ जाती है। पिछले अगर दस सालों का आप अनुभव लें तो अंततः एक बात बड़ी समझ में आती है कि कहीं पे सब कुछ बिगड़ रहा है जिसका हमें भान नहीं है। कितनी अजीब बात है कि अब मौसम में आप अंतर नहीं कर पाते। कब वर्षा पड़नी चाहिए, जुलाई में अक्टूबर में बारिश पड़ रही है। आपका बारिश का कौन सा मौसम है? आपके मौसम बदल गए। हमने कितना कुछ बदल दिया, लेकिन अभी भी नहीं चेते हैं। अभी भी हम कहीं ना कहीं आ, पता नहीं किस तरह से हम चुपचाप और शांत बैठे हैं और इस समझ को बना नहीं रहे हैं कि शायद प्रकृति हमें खटखटा रही है। एक बड़ा संदेश कोविड के माध्यम से भी दिया था। कोविड को आप बिल्कुल प्रकृति से अलग ना माने, कोई प्रकृति का एक उत्पाद था। जब आप दो में से एक काम करोगे, या तो अब आप चमगादड़ी खाना शुरू करोगे तो प्रकृति के खिलाफ है, और अगर आप कोविड जैसे वायरस को, कोरोना जैसे वायरस को बायोलॉजिकल टूल की तरह यूज़ करोगे तो वो भी प्रकृति के। तो अब आप देखिए, एक वायरस, एक न दिखने वाला वायरस, बैक्टीरिया वायरस सारी दुनिया में एक सौ छियानवे देशों में पहुँच गया। माध्यम ये था, हवाई जहाज नहीं होता तो कभी नहीं पहुँचता। ये तो हवाई जहाज ही हमारे ईजाद किए हुए ही माध्यम थे, उसने सारी दुनिया में अपनी जगह बनाई।
आपको बता दें कि डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी इकहत्तर प्रतिशत वन भूभाग वाले उत्तराखंड में ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों से पार पाने की पैरवी करते रहे हैं, जिसे जनसाधारण तक पहुँचाने के लिए वे साइकिल यात्रा पर निकले हैं। Bureau report, MP news, Indore.